रेस्टोरेंट या ढाबे से अच्छे dal tadka घर पे बनाए, वो भी सिंपल तरीके से और हेल्दी तरीके से। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मिक्स dal tadka, जिसे बनाना बहुत आसान है और टेस्ट आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
मिक्स दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पांच तरह के दाल लिए हैं। सारे दाल जो है वो बराबर क्वांटिटी में इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे मैंने वन फिफ्थ कप अरहर की दाल ली है, यानी तुअर की दाल। वन फिफ्थ कप हम मसूर की दाल ले लेंगे, लाल मसूर की दाल मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। इसके साथ हम उड़द की दाल ले लेंगे, उड़द का दाल इसमें बहुत अच्छा टेस्ट लेके आता है। चने का दाल हम ले लेंगे, चना दाल भी सेम क्वांटिटी में इस्तेमाल करें। और लास्ट में हम ये मूंग की दाल ले लेंगे। तो यहाँ पे जो भी दाल हम खाते हैं ना, वो सारे मैंने मिला के इस्तेमाल किए हैं। तो दाल को सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पानी से अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पे सारे दाल को मैंने एक बर्तन में डाल दिया। आप चाहिए तो दाल को पानी में भिगो के भी रख सकते हैं। अगर आपने दाल को पानी में भिगोया तो दाल पकने में कम समय लेता है। तो अगर आपको भिगोना है ना तो पंद्रह मिनट के लिए आप इसे पानी में भिगो सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे पानी से अच्छे से धो लिया है और अब हम चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। तो प्रेशर कुकर पैन में हम ये मिक्स दाल डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे तीन कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, पानी हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें और एक छोटी चम्मच के करीब नमक डाल दें। थोड़ा सा हम तेल डाल देंगे ताकि दाल जो है वो कुकर के बाहर नहीं आए सीटी से। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद किया मैंने और हम इसे हाई फ्लेम पे छः सीटी आने तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम हमें पूरे प्रोसेस में मीडियम ही रखना है। ध्यान रहे हमने इसमें चना दाल इस्तेमाल किया है जिसे पकने में ज़्यादा समय लगता है, इसलिए आपको छः सीटी तो कम से कम लगानी है। तो यहाँ पे छः सीटी लग गई है, हम गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद प्रेशर कुकर पैन को ठंडा हो जाने देंगे। प्रेशर कुकर हमारा यहाँ पे ठंडा हो चुका है, हम इसे सावधानी से खोल लेते हैं और ये हमारा दाल जो है वो अच्छे से पक गया है। तो दाल अभी हमारा बहुत ही गाढ़ा है, तो जब हम इसे कढ़ाई में पकाएंगे ना प्याज टमाटर के साथ, तब हम इसकी थिकनेस कम करेंगे पानी मिला के। कढ़ाई में हम चार चम्मच तेल गरम करेंगे। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, आधे इंच दालचीनी, एक छोटी चम्मच जीरा, एक चौथाई छोटे चम्मच हींग और इसके साथ दो से तीन हरी मिर्च। इन सबको पहले तेल में पका लें। जैसे ही जीरा पक जाएगा, एक बड़ा चम्मच हम बारीक कटा हुआ अदरक और एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। बारीक कटा हुआ लहसुन अदरक बहुत अच्छा टेस्ट लेके आता है तड़के में। अब हम इसमें एक कप बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को मैंने लंबाई में काटा है, आप चाहिए तो बारीक काट सकते हैं। प्याज और टमाटर की क्वांटिटी हमें बराबर रखनी है, यानी कि एक कप प्याज तो एक कप टमाटर। तो यहाँ पे प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। जैसे ही प्याज सॉफ्ट हो जाएगा और इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, तब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पे ये टमाटर डाल दें।
और टमाटर को हम चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पका लेंगे। टमाटर को हमें तब तक पकाना है जब तक कि वो सॉफ्ट नहीं हो जाए। आप चाहिए ना तो यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं ताकि टमाटर जो है वो जल्दी पक जाए। तो पैन को हम कवर कर देंगे और धीमी आंच पे पकने देंगे। पाँच मिनट यहाँ पे हो चुके हैं तो प्याज टमाटर को हमने अच्छे से भून लिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच Garam Masala powder. हल्दी हमने दाल में डाला है इसलिए हल्दी का इस्तेमाल यहाँ पे नहीं करना है। मिला दें इन सबको। अब हम इसे ढक देंगे और धीमी आंच पे आधे मिनट के लिए पकने देंगे ताकि मसाला जो है वो पक जाए। और जब तक ये पक रहा है ना तब तक हम क्या करेंगे कि गैस के दूसरे साइड पानी गर्म होने के लिए रख देंगे जो हम दाल में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे प्याज टमाटर मसाला जो है वो अच्छे से भुन गया है। तब हम इसमें डाल देंगे ये उबला हुआ दाल। तो यहाँ पे ये दाल डाल दें। दाल डालने के बाद हम क्या करेंगे, पहले इसे अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद गुनगुना पानी डाल के हम इसकी थिकनेस को कम करेंगे। जब भी आप दाल पकाएं तो उसमें कोशिश करें गर्म पानी ऐड करने की। ठंडे पानी से दाल जो है वो अलग अलग दिखने लगता है और अगर आप गर्म पानी या खौला हुआ पानी ऐड करेंगे तो दाल की जो थिकनेस और स्मूथनेस है ना वो बराबर रहेगी। तो यहाँ पे पानी डाल के हम इसे मिला देंगे। दाल की थिकनेस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं कि कितना थिक आप दाल खाते हैं या कितना पतला दाल खाते हैं। तो यहाँ पे मैंने अभी दो कप पानी डाला है। अभी थोड़ा सा पानी और डालूंगी क्योंकि हमें दाल को थोड़ा उबाल लेना है और दाल जब ठंडा होता है ना तो और भी ज़्यादा गाढ़ा होता है, तो इसलिए पानी मैं थोड़ा ज़्यादा ऐड कर रही हूँ। तो टोटल मैंने यहाँ पे पाँच कप पानी डाला है। मिला दें इसे अच्छे से। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो ध्यान रहे दाल को उबालते वक्त हमने एक छोटा चम्मच नमक डाला था, तो यहाँ पे बाकी का नमक डाल देंगे क्योंकि दाल की क्वांटिटी हमने बढ़ाई है पानी डाल के। तो स्वाद के अनुसार नमक डाल के हम इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम पैन को कवर करके तीन से चार मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम धीमा रखें। तीन मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। दाल हमारा अच्छे से पक गया है, मतलब पका तो पहले ही था, अच्छे से पानी और मसालों में मिक्स हो गया है। तो सर्व करने के पहले ना हम क्या करेंगे, इसके ऊपर डालेंगे बहुत सारा धनिया पत्ता। जी हाँ, इसमें धनिया पत्ता बहुत अच्छा टेस्ट लेके आता है, इसलिए धनिया पत्ता फ्रेश और ज़्यादा इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे एक चौथाई कप मैंने धनिया पत्ता बारीक काट के रखा था, धनिया पत्ता डाल दें। धनिया पत्ता डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिला देंगे। और गैस बंद करने के पहले हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर दो चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी से इसकी खुशबू बढ़ जाती है और दाल का टेस्ट एक अलग लेवल पे चला जाता है। तो यहाँ पे दो चम्मच देसी घी डाल दें और घी डालने के बाद ना पैन को कवर कर दे और गैस को बंद कर दे। और इसके बाद हम इस दाल को दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। और दो मिनट बाद ये हमारा सुपर टेस्टी दाल जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये देखिए।
तो आप इस दाल को गर्मा गर्म स्टीम राइस के साथ ऐसे सर्व करें या फिर आप इसके ऊपर और एक बार tadka लगाएँ जिससे इसका टेस्ट जो है वो एकदम होटल या ढाबे जैसा आएगा। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक tadka पैन गर्म किया है। तो दाल को मैं यहाँ से हटा देती हूँ, सर्विंग वाले जगह पे ले जाती हूँ और तड़के को रेडी कर लेती हूँ। तो tadka के लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच घी गर्म किया है। घी के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक और एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। अदरक और लहसुन को मैंने लंबाई में काटा है। थोड़ा सा आप चाहिए तो यहाँ पे फ्रेश करी पत्ता डाल सकते हैं। और इन सबको ना ऐसे अच्छे से पका ले ब्राउन होने तक। जैसे ही लहसुन अदरक पक जाएगा हम गैस को बंद कर देंगे और इस तड़के को हम डाल देंगे दाल पे। तो यहाँ पे हमारा tadka जो है वो बन के तैयार है। इसमें जीरा या राई डालने की ज़रूरत नहीं है, आप ये तो थोड़ा सा हींग डाल सकते हैं। तो गैस को बंद कर दें और दाल सर्व करने के बाद ना मैं उसके ऊपर ही वो tadka डालूँगी। आप चाहिए तो तड़के को यहाँ भी ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारा सुपर टेस्टी दाल जो है वो बन के तैयार हो गया है, ये देख सकते हैं आप। तो हम इसे डाल देते हैं इस सर्विंग बाउल या प्लेट में। और यहाँ पे दाल की थिकनेस आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है और हमने इसमें मिक्स दाल इस्तेमाल किया है जिससे ये बहुत हेल्दी भी है। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग मिक्स dal tadka जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो दाल तो हमने सर्व कर दिया ना और इसके ऊपर ये tadka डाल दें। तो ये हमारा रेस्टोरेंट या होटल से अच्छा dal tadka जो है वो बन के तैयार हो गया है, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही अमेजिंग बनता है। आप इस dal tadka को जीरा राइस, प्लेन स्टीम राइस या फिर रोटी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। आप एक बार इस दाल को ज़रूर बना के देखिए, ये दाल आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।